हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं रेलवे एनटीपीसी के थर्ड फेज में होने वाले एग्जाम के एग्जाम शेड्यूल के बारे में, यानी कि थर्ड फेज का एग्जाम कितने तारीख से लेकर कितने तारीख के बीच में होगा, साथ ही इसका आप एग्जाम सिटी या फिर सिटी इंटीमेशन आप कैसे चेक कर पाएंगे, इसके अलावा इसके एडमिट कार्ड को आप कब डाउनलोड कर पाएंगे और कैसे डाउनलोड कर पाएंगे, सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाना ताकि आने वाली हर एक नई वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे सबसे पहले। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये मैं आरआरबी की ही ऑफिशियल वेबसाइट पे हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 20 जनवरी का अपडेट है, आरआरबी ने अपडेट किया है कि C E N zero one oblique two thousand nineteen N T P C C B T one. यहाँ पे थर्ड फेज एग्जाम शेड्यूल के बारे में बताया गया है कि जो थर्ड फेज का एग्जाम होगा 31 जनवरी से लेके 12 फरवरी के बीच में होगा। तो आरआरबी ने इसके लिए एक नोटिस भी जारी किया है बाकायदे, तो उसमें सारी चीज़ें बताई गई हैं कि इसका सिटी इंटीमेशन लेटर आप कब से चेक कर पाएंगे और आपके एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड होंगे। अगर आप उस नोटिस को डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाके उसे डाउनलोड कर सकते हैं। बहरहाल मैं आपको यहां से इसे ओपन करके दिखाता हूं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं इसे डाउनलोड कर रहा हूँ, उसके बाद ये आपके सामने कुछ इस प्रकार से खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पे दिया गया है government of India ministry of railway railway requirement board C N zero one G two thousand nineteen for requirements of various N T P C graduate and under graduate post. Notice दिया गया है कि third phase of exam schedule for C B T one, यानी कि जो थर्ड फेज में एग्जाम होगा सी बी टी वन का, उसके बारे में नोटिस जो है जारी किया गया है। तो यहाँ पे बताया गया है, देख सकते हैं कि the third phase of first stage computer based test C B T one will be held from 31 जनवरी 2021 से लेकर 12 फरवरी 2021 तक जो है चलेगा। और इसमें जो कैंडिडेट के जो एग्ज़ाम है अप्रॉक्स 28 लाख यानी कि 28 लाख कैंडिडेट के जो है एग्ज़ाम होनी है। और इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दूसरे नंबर पॉइंट पे बताया गया है कि for the candidate schedule in this phase the link for viewing the exam city and date of downloading of free travelling authority for S C S T candidate will be made available on all RRB website on इक्कीस एक दो हज़ार इक्कीस एट नौ पी एम। यानी कि आप जो है अपने एग्ज़ाम सिटी को जो है कब से चेक कर पाएंगे, 21 तारीख से। 21 तारीख से यानी कि आप अपने एग्ज़ाम सिटी को चेक कर पाएंगे। तो आपका लिंक एक्टिवेट हो गया है, आप चेक कर सकते हैं। कल रात को जो है 9 बजे से ही जो है एक्टिवेट हो चुका है। कैसे चेक करना है उसके लिए मैं आपको बताऊंगा भी, और लिंक भी मैंने डाल रखा है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और उसके बाद में आगे के पॉइंट में आपको बताया गया है कि आपका जो एडमिट कार्ड है आपके एग्ज़ाम स्टार्ट होने से 4 दिन पहले आपके एडमिट कार्ड डाउनलोड होने स्टार्ट हो जाएंगे। तो आपके जब भी एग्ज़ाम है आप अपने एग्ज़ाम के 4 दिन पहले अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे।
तो हम सबसे पहले बताते हैं कि आपको अपना एग्ज़ाम सिटी कैसे जो है आपको चेक करना है, उसके बाद बताएंगे कि आपको अपने एडमिट कार्ड को कैसे डाउनलोड करना है। हालांकि एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का प्रोसेस तो सेम ही है, लेकिन अभी आपका लिंक एक्टिवेट नहीं हुआ होगा, आपका एडमिट कार्ड अभी जो है नहीं डाउनलोड हो पाएगा थर्ड फेज का। तो मैं आपको बताता हूं कि आपको अपने एग्ज़ाम सिटी को कैसे चेक करना है। तो देखिए, एग्ज़ाम सिटी को अगर आपको चेक करना है तो आपको किसी वेबसाइट पे जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक मैं लिंक डाल दूंगा, वहाँ पे लिख दूंगा कि चेक एग्ज़ाम सिटी, उसके आगे सेम आपको जो है लिंक मिल जाएगा। आप वहाँ पे क्लिक करिएगा और ये पेज आपके सामने डायरेक्ट खुल के आ जाएगा। और यहाँ पे क्या करना है आपको कि अपना जो है पंजीकरण संख्या, यानी कि आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद नीचे जो है उपयोगकर्ता पासवर्ड, यूजर पासवर्ड में आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, डेट सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद क्लिक करेंगे मंथ, उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके ईयर, ऐसे आप क्लिक करिएगा। डेट आपको सेलेक्ट कर लेना है, उसके बाद मंथ, उसके बाद ईयर सेलेक्ट करके आप लॉगिन करिएगा। लॉगिन करने के बाद में आप अपने एग्जाम सिटी को चेक कर पाएंगे। उसके अलावा जैसे ही आपके एडमिट कार्ड थर्ड फेज़ के डाउनलोड होने स्टार्ट होंगे तो आपको मैं इन्फॉर्म कर दूंगा कि आपको अपने एडमिट कार्ड को कैसे डाउनलोड करना है, तो आप डाउनलोड भी कर पाएंगे। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही अपने फ्रेंडों के साथ शेयर कर दें। Thank you.